किसान भाइयों, नमस्कार। किसान भाइयों, आज वीडियो है, कुछ भाई मेरे कमेंट भी कर रहे हैं, पूछ भी रहे हैं मेरे से, और कुछ को मैं देख भी रहा हूँ, वो बुग्गी में जो है, बुग्गी पे, बाइक पे कट्टे ले जा रहे हैं यूरिया के रख रख के। तो भाइयों, कुछ देखो, हम वीडियो के माध्यम से ही बता सकें, कोई हम पर्सनली नहीं कह सकते कि आप अभी यूरिया मत डाल लो। किसान भाइयों, आप देख लो, जैसे गन्ने का ये बंधाई होगी, बंधाई होने के बाद में गन्ने का कलर जो है डार्क है बिल्कुल, ये देख सकते हैं आप। तो अगर आपके खेत की कंडीशन ये है और गन्ने का कलर नहीं गिर रहा बिल्कुल भी, डार्क चमक रहा काफ़ी, तो आप अभी यूरिया का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। वैसे ही मौसम में जो है गर्मी है, जैसे मौसम में इतनी गर्मी है, इसका कारण है कि उमस बनेगी, और जैसा उमस बनेगी तो तुरंत गन्ने में एकदम पोका बोइंग की समस्या आएगी। ये देख सकते हैं अभी गन्ना निरोगा खड़ा हुआ है, तो इसका यही कारण है कि अभी हमने यूरिया का इसका परहेज कर रखा है और शुरू में जो है यूरिया लगा दिया। एक हमने तजुर्बा अपने आप किया कि जब भी आप आपको डालना है, शुरू में भी लास्ट में भी, जब भी आपको डालना है, आप जैसे फागण का पौधा है अपना, ये मार्च में पहले हफ्ते में इसकी बुआई हो जाती है, और पेड्डी है, पेड्डी भी आपने देखा होगा ज़्यादातर जनवरी तक फरवरी तक कट लेती है, फिर पौधे में छोल आ जाती है, लास्ट फरवरी लास्ट तक ज़्यादातर पेड्डी कट जाती हैं। तो हमने एक बात का तजुर्बा ये करा कि अगर आप उसमें 15 जून तक कोशिश तो ये करो कि 15 मई तक फुल लागत लगा दो, जितनी भी उसमें लगानी है, जुताई खुदाई पिटाई यूरिया और डाई वगैरह का जो प्रयोग करना वो मई के लास्ट तक उसमें कर दें। अगर आप उसमें ये यूरिया जो है ना वो जून के पहले हफ्ते से पहले पहले उसमें डाल के निपटा देंगे काम उसका, तो फिर उसमें पोका बोइंग बढ़ने की समस्या जो है वो 0.5% ही रह जाएगी। अब मैं आपको इधर दिखा देता हूँ थोड़ा सा, जो अड़तीस से जो गन्ना है अपना, इसमें थोड़ी सी पोका बोइंग की समस्या बन जाती है कि इसमें ये थोड़ा सा फंगस का ज़्यादा काम करता है, मतलब उस पर एकदम सेंसिटिव हो जाता है। अब हम इसमें आ गए हैं, ये अपना जो है गेहूँ का पौधा है, ये देख लो, इसमें जो है ये देखो जैसे यहाँ पे ये टॉप बोरर की तितली का कमाल है जी, ये दोबारा से टॉप बोरर बना है, इसमें स्प्रे भी कर रखी है, सारे काम कर रखे हैं, लेकिन इस बार जो है मौसम का रूटीन इस तरह का बन रहा कि वो बार बार हटता है, फिर बारिश आ जाती है, फिर फिर दोबारा से बन जाता है। अगर हम भाइयों इसमें यूरिया का प्रयोग कर दें, मान के चलो अगर हम इसमें यूरिया का प्रयोग कर देंगे तो इसमें और भी भयंकर बीमारी बनेगी। ये देख सकते हैं आप, तो मेरा सभी किसान भाइयों से यही निवेदन है कि आप अगर आप, आपके खेत का कलर डार्क कलर है बिल्कुल तो आप उसमें यूरिया गेरने की जल्दी ना करें। बस आज जो तारीख है ये मान लो जुलाई लास्ट हो गया और एक हफ्ता और अगस्त अगस्त की बात रह रही है, फिर आप उसके बाद में यूरिया लगा सकते हैं। यूरिया में आपको क्या ध्यान रखना है, यूरिया के साथ में आप एसएसपी लें या डीएपी लें या और भी कुछ नहीं, जो अपने घर में चूल्हे की राख होती है वो एक जगह इकट्ठा कर लें, उसे छान लें। पाँच किलो बीघे के हिसाब से एक कट्टे में कम से कम उसका प्रयोग करेंगे तो आपका जो है आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होने की और गन्ना आपका पोका बोइंग से बच जाएगा। वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी दोस्तों, लाइक करें, शेयर करें और जो भाई चैनल पर नए आए हो वो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।